आज मैं आपको एकडम चटपटा और क्रिस्पी फूल गोबी के पकोड़े बता रही हूँ अगर आप मेरे चैनल पे नए आये हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मेरे वीडियो को लाइक करिएगा और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में सेर भी करिएगा और बैल आइकन को दबाना बिलकुल मत भूलिएगा ताकि मैं नए वीडियो डालू उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके आईए देखिए कैसे बनेगा इसके लिए मैं एक फूल गोबी ली हूँ इसे अची तरह से मै बहुत बढ़ियां आ रहे हैं से पाले हों कि मैं टन्ठल सब निकाल करके छुटी छुटी पीशे analyst में क्ट कर लिए अब इस्होन में बॉइल्ल पानी डाल रही हूँ एकंदम बॉइलिंग वाटर है इसे डाल रही हूँ और इकचमच नमक डाल करके मैं 10-151 मिनट के दो करके एक घंटा के लिए गरम पानी में भीगो के रख दी हूँ मैं हाफ कप चावल ली हूँ और उसमें चार हरी मिर्च और साथ आठ ले सुन और जीरा इन सब को मैं पीस ले रही हूँ मिकसर जार में और एक इंच अद्रक का टुकडा भी ली हूँ ये काफी चटपटा बनाना है इसे बैटर को इसमें आधा कप पानी एड़ करके इसको ग्राइंड करके मैं इसका फाइन पेस्ट त्यार कर रही हूँ अब मैं एक बोल में टांसफर कर ले रही हूँ और इसमें डेड़ कप मैं इसमें बेसन मिला रही हूँ बेशन डालने से इसमें काफी अच्छा बाइंडिंग का काम करेगा यह अब मैं नमक डाल दे रही हूं एक छोटा चमच और एक छोटा चमच चिली फ्लेक्स डाल रही हूं और एक छोटा चमच मैं हल्दी पाउडर डाल रही हूं होड़ एक छूटा पाउड पाउडर दाल हूँ और एक छूटा कमच मैं ब stuk Tra रें साथ में इस में बनाऊंगी थोड़ा थोड़ा पानी ऐड़ करके मैं से इसका बैटर त्यार करी हूँ पानी को इकठा मट डालिएगा थोड़ा थोड़ा करके डालिएगा पानी इसमें और ठीक एक बैटर त्यार करना है इसका देखिए इस तरह से बैटर बनेगा इसका इतना गाड़ा रहेगा ये अब मैं इसमें धन्यापत्ता मिला दे रही हूँ बारी कटा हुआ इसे भी मिक्स कर ले रही हूँ इस बैटर में देखिए धन्यापत्ता मिक्स हो चुका है गोबी को अच्छी तरह से धो करके इसे स्ट्रेनर में मैं स्ट्रेन कर ली हूँ देखे गोबी सुख चुका है इदम पानी इसका नहीं है फुल गोबी को मैं बैटर में डाल दे रही हूँ और इसको डिप करके मैं फ्राइ कर ले रही हूँ आप चाहे तो चम्मच या हाथों की मदस से जिससे भी आपको पसंद हो उससे आप पकोड़े को इस तरह से तेल में डाल सकते हैं इक्लिक करके आप पिसे डालिए पकोड़े को तेल में तेल हमारा अच्छे से गरम हो चुका है मैं हाई फ्लेम पे इससे पका रही हूँ पकोड़े डालते समय फ्लेम को हाई रखना है आप कोई भी ओयल में इसे फ्राई कर सकते हैं मैं इसे वेजटेबिल ओयल में फ्राई कर रही हूँ आपको दिखा रही हूँ यह मस्टर्ट ओयल में भी बहुत अच्छा लगता है पकोड़े बगएर अब जो भी ओयल खाते ह इसमें फ्राई कर ले अब फ्लेम को मैं मीडियम कर दी हूँ डालने के बाद पकोड़े को ताकि अंदर से भी हो जाया गोबी और उपर से काफी क्रिस्प बनेगा और अंदर से सॉफ्ट रहेगा यह पकोड़ा इसी तरह उलट प्लट करके इसे फ्राई कर ले रही हूँ देकि काफी अच्छा सुनहरा कलर आ चुका है इसमें अब मैं इसे निकाल लूँगी मैं इसे टीसू पेपर में निकाल ले रही हूँ ताकि इसका एक्सेस ओयल निकल जाए देखे काफी अच्छा दिखरा है यह पकोड़ा काफी क्रिस्पी बना है अब बहुत टेस्टी भी लगता है यह खाने में इस तरह से बनाने से अब मैं सेकेंड बैच भी इसी तरह फ्राई कर ले रही हूँ देखे इस तरह से फ्राई करना है सेकेंड बैच को भी मैं फ्राई कर ली हूँ अब इसे भी निकाल ले रही हूँ पकोड़ा हमारा रेडी हो चुका है यह काफी टेस्टी बना है और बहुत क्रिस्पी है उपर से और अंदर से बहुत सॉफ्ट है इसमें मैं जो पोस्टों के दाने डाली थी वो भी देखी दिखाई दे रहा है काफी अच्छा लग रहा है यह बहुत टेस्टी लगता है इसे जरूर ट्राइ करें अपने घर में और अपने एक्सपिरियंस मुझसे सेर करें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आपकी फूल गोबी की पकोड़े कैसे बने प्लीज लाइक सब्सक्राइब सेर करना ना भूले थैंक यू